हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का Daily Focus News में। और यहाँ पर एक दुखद खबर निकलकर आ रही है। गोरखपुर के सांसद और बॉलीवुड अभिनेता Ravi Kishan शुक्ला के बड़े भाई रमेश किशन शुक्ला का इलाज के दौरान नई दिल्ली के एम्स अस्पताल में बुधवार को यानी कि आज निधन हो गया। Ravi Kishan के बड़े भाई रमेश किशन शुक्ल बावन साल के थे और कैंसर सहित कई गंभीर बीमारियों से पीड़ित थे। एम्स में ही उनका इलाज चल रहा था। बता दें कि रमेश किशन शुक्ला तीन भाइयों में से दूसरे नंबर पे थे। कुछ समय से उन्हें बीपी और किडनी की परेशानी थी। वहीं वह कैंसर जैसे गंभीर बीमारी से भी ग्रसित थे। जानकारी के मुताबिक Ravi Kishan अपने भाई रमेश किशन शुक्ला के शव को वाराणसी लेकर आएंगे। गंगा घाट पर उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा। सांसद Ravi Kishan जौनपुर के केराकत कोतवाली क्षेत्र के बिसुई बराई गांव के मूल निवासी हैं। Ravi Kishan देश के चर्चित अभिनेता हैं और मौजूदा समय में गोरखपुर से भाजपा सांसद Ravi Kishan मुंबई में रहते हैं, लेकिन अपनी जड़ों से जुड़े हैं। उनका आना जाना जौनपुर में लगा रहता है। बॉलीवुड एक्टर रवि कृष्ण शुक्ल ने खुद ट्वीट कर इस बात की जानकारी दी है। उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि आज मेरे बड़े भाई श्री रमेश शुक्ला जी का एम्स हॉस्पिटल में निधन हो गया। बहुत कोशिश किया पर बड़े भैया को बचा नहीं सका। पिताजी के बाद बड़े भाई का जाना पीड़ादायक। महादेव आपको अपने श्री चरणों में स्थान प्रदान करे। कोटि कोटि नमन। तो इस तरह से Ravi Kishan ने अपने भाई के जाने के बाद दुख व्यक्त किया है और वो बता नहीं सकते कि उन्हें कितनी तकलीफ हो रही है।